अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं अफीना परवीन। आज आपको एक बेहतरीन और आसान की रेसिपी दूंगी, हरियाली तंदूरी चिकन कबाब। आप इसे बिना तंदूर के भी इसे बना सकते हैं, ये बहुत ही आसान है। आप इसे कम चीज़ों से घर में ही झटपट बना सकते हैं, ये बहुत ही आसान है। चलिए शुरुआत करेंगे। हमने हाफ के जी चिकन लिया है, बीच में हमने कट किया है इसे ताकि हमारे मसाले अच्छे से लगे इसे। हमने हरियाली मसाले के लिए एक मिक्सर जार में एक बड़े कप से हरा धनिया लिया था और उसके अलावा एक बड़े कप से पुदीना के पत्ते और उसके अलावा नौ दस लहसुन के कलियां और थोड़ा छोटा सा अदरक का टुकड़ा और सारी चीज़ें मिला के इसका पेस्ट बना लिया है हमने पहले से ही, क्योंकि आपका टाइम सेव करने के लिए। चलिए अब हम चिकन में वन टेबलस्पून ज़ीरा पाउडर डालेंगे और उसके साथ two tablespoon green chilli paste डालेंगे। इसे हमने बारीक नहीं कूटा है, मोटा मोटा सा कूट के डाला है इसे। और इसके अलावा दही डालेंगे। हमने दही को रात में एक कपड़े में डालकर इसका पानी निकाल दिया है। अभी हरियाली मसाला डाल देंगे। हाफ टी स्पून pepper powder डालेंगे, यानी काली मिर्च पाउडर डालेंगे। नमक डालेंगे स्वाद के अनुसार। नींबू का रस डालेंगे। हमने एक नींबू लिया है, आप चाहे नींबू का रस आधा भी डाल सकते हैं। तंदूरी मसाला डालेंगे टू टेबलस्पून। चुटकी भर दालचीनी पाउडर डालेंगे। मिक्स करेंगे अच्छे से इसे। आप चाहे ग्रीन कलर भी डाल सकते हैं, लेकिन hariyali chicken thanduri kabaab में बिना कलर का भी इसका रंग अच्छा आता है। चलिए चार घंटे के लिए इसे फ्रिज में रख देंगे।
चलिए चार घंटे हो चुके हैं। अब हमने गैस को ऑन कर लिया है और पैन में तेल डालेंगे। फोर टेबलस्पून oil डाला है हमने। प्याज डालेंगे। प्याज को गोल्डन ब्राउन करना है। चलिए हमारी प्याज गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें तीन लौंग, एक दालचीनी, दो इलायची डालेंगे। इलायची को थोड़ा सा तोड़कर डालेंगे। देखिए हमारा chicken कितने अच्छे से मैरिनेट हो चुका है। अब chicken डालेंगे। गैस को लो फ्लेम ही रखेंगे। आप इस रेसिपी बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता, सिर्फ आप chicken को मैरिनेट करके फ्रिज में रख दीजिए, जब चाहे इसे बना सकते हैं, बहुत ही जल्दी बन जाती है। आपको यहाँ पर एक गुजारिश है, आप हमारे चैनल में नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले लेटेस्ट रेसिपी आपको सबसे पहले पहुँचे। बचा हुआ हरियाली का मिश्रण भी डाल देंगे और उसके बाद ढककर 10 मिनट के लिए इसे पकाएंगे। चलिए 10 मिनट हो चुके हैं, इसे एक बार पलटेंगे।
फिर से और एक बार इसे ढक देंगे पाँच मिनट के लिए।
चलिए फिर से एक बार चेक करेंगे। देखिए हमारा chicken बहुत ही अच्छा पक चुका है, इसका रंग भी अच्छा आया है। अब हम गैस को बंद कर देंगे, इसे एक बर्तन में निकाल देंगे। हमने chicken को 80% ही पकाया है, बचा हुआ 20% हम आपको बताएंगे, आप फॉलो कीजिए। देखिए हमारे कढ़ाई में हरियाली दही का मिश्रण बचा हुआ है, तो हम इसमें एक गिलास पानी डालेंगे और उसके अलावा धनिया पाउडर डालेंगे, हाफ टी स्पून, उसके साथ चिली पाउडर भी डाल देंगे।
हमने red chilli powder इसलिए डाला है क्योंकि इसके स्वाद बढ़ाने के लिए। आप चाहे इसे स्किप भी कर सकते हैं। एक बार इसे चम्मच से मिलाएंगे। मिक्स करने के बाद इसे दूसरी तरफ से शिफ्ट कर देंगे। गैस को लो फ्लेम ही रखकर इसे पाँच मिनट के लिए पकाना है। चलिए आखिरी स्टेप फॉलो करेंगे। हमने एक जाली लिया है, इस जाली में hariyali chicken डाल दिया है। गैस को लो फ्लेम ही रखा है। इसका रंग चेंज होने तक इसे जलाएंगे। जैसे तंदूर में इसका रंग आता है ना, उस तरह से, और उसका स्वाद भी आने तक इसे जलाएंगे। हमने इसे पलट दिया है और दूसरा पीस भी इसी तरह से इसे जलाएंगे। हमारे किचन में इसकी खुशबू फैल चुकी है। माशाअल्लाह इसका रंग बहुत ही अच्छा आया है। सारे chicken के पीसेस इसी तरह से जलाएंगे। देखिए दूसरी तरफ हमारा हरियाली दही का मिश्रण भी अच्छे से पक चुका है। अब इसे सर्व करेंगे। सर्व करते वक्त थोड़ा सा एक वन टेबलस्पून इसका जो ग्रेवी में होता है ना, वो oil डालेंगे और उसके बाद धीरे से बचा हुआ ग्रेवी डाल देंगे, मसाला वाला ग्रेवी। ग्रेवी के ऊपर hariyali chicken kabaab रख देंगे। लग रहा ना thanduri kabaab जैसा, इसे रेस्टोरेंट में बनता है ना, उसी तरह से हमने बनाया है। आप भी इस recipe को ट्राई कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए और साथ में बेल बटन को प्रेस कीजिए ताकि आने वाले हमारे लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले पहुंचे। सर्व करते वक्त नींबू का रस भी डाल दीजिए। देखिए हमारी hariyali chicken thanduri kabaab कितने अच्छे से बनकर तैयार हुई है और घर में कितनी आसान से हमने बनाया है। आप भी इस recipe को ट्राई कीजिए। इंशाअल्लाह हम अगली वीडियो में ज़रूर मिलेंगे। जब तक के लिए अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफ़िज़।